So hey friends, welcome back to the new vlog and friends, आज है 3rd October and आज है मेरी हिंदी की अर्दवार्शिक परिक्षा, आज हिंदी का एक्जाम है इस वे से हिंदी बोल रहा हूँ and सारा स्लेवेस बगेर हो चुका है almost and अब मुझे रिविजन करना है, मैं 5 एम पर थोड़े चल्दी उठ गया था ताकि यार जो अलंकार बगेर होते हैं उन्हें रिवाइस कर लोने, एक बार तो दिमाग में बैट जाते हैं सुबह सुबह, तो उन्हें एक बार रिवाइस कर लूँगा, कुछ कोशन आंसर बगेरा पढ़ लूँगा और एक पीवाइक्यू वगरा देख लूँगा, मतलब पीवाइपी देख लूँगा, प्रीविस एर कोशन पेपर ताकि थोड़ा पता चल जाए, कहां कैसे आएगा पेपर और कैसे कैसे टोटल होने वाला है, तो चलो अब जल्दी से पढ़ लेते हैं, तो यार यहां पर म 2020 का पीवाइपी है, एंड यार इसे देखने के बाद न, क्या होगा न, मैं थोड़ा एनलाइस कर लूँगा, कि यहां पेपर में कितने ओप्सें आएंगी, कितना टाइम मेनेजमेंट कैसे करना है, यह सब मैं पहली देख लेता हूं, आप भी ऐसी कर लिया करो, एंड यार सब के साथ होता है, तो उसका एक सल्यूशन है, यह सब के साथ होता है, तो उसका एक सल्यूशन है, कि डेली राइटिंग करा करो, तो आपकी भी राइटिंग भी अच्छी जाएगी, और साथ में अगर बात करें अलंकार बगएरा की, तो यह अलंकार बगएर के लिए तुम यूट्यूब पे वीडियो बगएरा देख सकते हो, ग्रामर की, जिससे आप ग्रामेटिकल एर्र अगर बगएरा भी कम कर सकते हो, और याद ग्रामर में तो बहुत साइट ट्रिक्स होती है, मैंने मतलब यूट्यूब एक चैनल है, हिंदी अध्यापक महासी में वीडियो देखता हूँ, और बहुत साइट ट्रिक्स बताता है, आप भी उन ट्रिक्स को यूज कर सकते हो, जो हिंदी की लिट्रेचर बगएरा होती है, तो मैं एंसी आटी से ही रेट कर लिता हूँ, और सबसे बड़े लिट्रेचर दी रखी होती है, मैं इसे रेट करो, रेट करने के बाद में महासी कोश्चन आंसर आप अराम से बना की लिख सकते हो, मैं भी महासी बना की लिखत बहुत ज्यादा अच्छी कर लिए पिछले साल से तो अब तो ज्यादा नमबर नहीं करते हैं मुझे हाई ओप की पेपर बहुत ज्यादा अच्छा जाए तो चलो जल्दी से पढ़ लेते हैं कल यानि फोर से आरा है तो यहां पर हम आपके ड कि लिए मैं आपके डावट कि लिए करना निसाथ पूस्केरwest के लिए में विलीक से सायंते के कोश्च्छन कें हैं कि कलस्तृइंट क traced by में second नब यादव मज़े आने वाल Hari कल 11ं पर होगी लाइव तो सब आजाना डिस्क्रिप्शन में लिंक है अलारम गुजिवा इंडर वगेरा सब लगा लो कर 11 एम पर आ जाना तो चलो वीडियो में आगे वड़ते हैं तो फाइनली शावर वी ले लिया है और सकूल के लिए रैडि वगरा हो चुक हूं अब करना है बेग वगराप्स्ट गरनी के वाद में हैं थोड़ा बैंग वगरा में समान डालना है और सीधे चलेंगे इस पूल तो चलो जल्दी से ब्रेक वाप स्ट कर लेते हैं ब्रेक वा मतलब कि मैं इस्कूल में जातर खाना वगरा खागे नहीं जाता हूँ और दूद्ध पी लेता हूँ लेकिन आज मैं खा रहा हूँ आलो का पराथा एंड मुझे लग रहा है कि आज मुझे एक्जाम में नींद आने वाली है तो इस विए से मैं वैसे कम कहूंगो लेकिन यार वग्यापन लेकर तो अब चलू जली से समझा या एंड मिलते हैं विग्यापन लेकर वगरा रहा है तो चलो मिलते स्कूल के बाद बाद भाई वाय फाइनली स्कूल से आच चुका हूँ है टी ज्यादा अच्छी गई है यहाइपाद लिकीन याच्छी गई है लेकिन करो तो आप ले सकते हो जब आप वीडियो देख रहे हो तब अपलोड कर दिया होगा तो टेलीग्राम का लिंक डिस्रिप्शन में महां से आप देख सकते हो तो मतलब इस पेपर में सबसे पहले था वह था आप पढ़िद कद्यांच एंड जिसे पढ़के थोड़ा मतलब सीख ब यहां पर भी 5 है कोशन ते और यह में ट्रेशन वाला भी कोशन था फर प्रशनों के उत्तर दीजीए वाली कोशन दे जिसमें ग्रामर थी एंड नेएक्स पेज्पिगे पुरी ग्रामर ही एंड ग्रामर में नीचे अलंकार वगरा भी दे रख हैंड यहां पर थोड़ी से म सब्सक्राइब आपको तो और यह नेक्स पेज पर लिखना था यह उप्षन नहीं था तो यह भी लिखना था और इसमें भी सारे कर दिया और यह जो गावाला देखना एंड इसका अंसर बताना पीछे वीडियो करके देख लो एंड यहां पर फस्ट यह फिर पाटे पुस्त तक से दे दिया था गद्याइश और फिर कुछ बगारा थे और यह मतलब यह इवाला जो पेस्ट ना यह पूरा कट गया था यह भी प्रिंट हो गया था तो मिस्प्रिंट जादा होता है यार पता नी क्यों और फिर गद्फ पाठ होके दो और फिर नीचे यह दे रखा है अमार अपठ पदांश और इसमें भी कोश्चन से थोड़े हाई लेवल की कोश्चन थे लेकिन कर दिये थे अब यहां पर फिर एमसी क्यों आ जाते हैं यह प्र एमसी क्यों जो थे यह महां से दिख कावे कंड में से एंड फिर यह तीन करने थे तीन और उसके बाद में जोई नेक्स्ट पर यहां पर हमें पस्र बगारा करना था विग्या फलन लेगन करना था और अपनी इमेल बगारा लिखनी थी और यह पूरा पेपर पेपर बहुत ज़्यादा अच्छा गया इजी पेपर था ज्यादा हाड नहीं तया ले तिल दे नेक्स देट अप्ते किलिए बाइ